नमस्कार, मैं doctor Vijay Kumar Mane, MD homeopathy, founder chairman of modern homeopathy multi speciality clinics across India. Modern homeopathy की स्पेशलिटी है, आप सब लोग जानते हैं, kidney failure, cancer, liver cirrhosis, संधिवात की बीमारी जैसे रूमेटॉइड बीमारियाँ जिसको ऑटो इम्यून डिसऑर्डर कहते हैं, heart डिसीजेस जैसे कि कार्डियोमायोपैथी, वॉल में heart के वॉल जो है वो वॉल खराब हो जाना, या कंजेस्टिव कार्डियक failure, या एंजाइनल डिसीजेस, heart के रक्तवाहिनियों में ब्लॉकेजेस होना, ये सभी बीमारियों के ऊपर Modern Homeopathy की रिसर्च बेस्ड treatment हम करते हैं। आप सभी लोगों को पता है कि जो treatment है ये ओपीडी बेसिस होती है, ऑनलाइन कंसल्टेशन भी कर सकते हैं, उसका खर्चा कम है, आपको हॉस्पिटल में एडमिट होने की ज़रूरत नहीं पड़ती, कन्वेंशनल treatment या इंजेक्शन भी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि Modern Homeopathy की दवा सिर्फ मुंह में लेने की दवा है, ये आप सभी लोगों को पता है। आज हम बात करने जा रहे हैं Colorectal Cancer की। Colorectal Cancer मतलब जो बड़ी आंत होती है, इसको colon बोलते हैं, उनके कैंसर्स या rectum रीजन के cancer. बड़े आंत जो होते हैं उसमें caecum, ascending colon, transverse colon और सिग्माइड colon आता है। ये सभी colon में, मतलब बड़े आंत के पार्ट्स में cancer हो जाता है। Rectum में भी cancer होता है। Rectum ये colon का सबसे निचला हिस्सा होता है जहाँ से गुद बाहर निकलता है एनस की माध्यम से। तो ये सभी आंत को या कोलोरेक्टम रीजन को cancer हो जाता है, उसको Colorectal Cancer कहते हैं। Colorectal Cancer भी भारत में या कुछ फॉरेन कंट्री में बहुत कॉमन है। Colorectal cancer are more common in USA, UK, Spain, France, जहां लोग रेड मीट बहुत बड़े पैमाने पे खाते हैं। कुछ अरब कंट्रीज में भी Colorectal Cancer कॉमन है। जो लोग अत्यधिक मात्रा में रेड मीट का सेवन करते हैं, उनमें जो मीट का बारबेक्यू करते हैं और खाते हैं, उन लोगों में भी Colorectal Cancer बहुत बड़े पैमाने पे है। तो स्टडी से पता चला है कि रेड मीट का अत्यधिक सेवन करना ये Colorectal Cancer को जन्म देता है। बाकी के कारणों में स्मोकिंग, टोबैको च्यूइंग, गुटखा च्यूइंग, कुछ chemical exposures, pollution, hormonal treatments, anti tubercular drugs, pain killer का अत्यधिक सेवन, ये भी कारण Colorectal Cancer में कॉमन हो सकते हैं। तो Colorectal Cancer के लक्षण क्या होते हैं? Colorectal Cancer के लक्षण में एक संडास में खून आ जाना, रेड कलर का ताज़ा ताज़ा खून आ जाना संडास करने से पहले, कुछ बार संडास के साथ या कुछ बार संडास करने के बाद खून आ सकता है। पेट में दर्द होता है, लोअर एब्डोमेन में स्पेशली रेक्टल रीजन में बहुत बड़े पैमाने पे दर्द होता है। कुछ बार कॉन्स्टिपेशन होता है, संडास साफ नहीं होता, खून के साथ होता है। कुछ बार brownish coloured foul smelling stool होता है। कुछ बार अगर बीमारी एनल और rectum रीजन में है तो बहुत जोरों का दर्द होता है और लूज स्टूल्स होते हैं। दिन में कई बार पेशेंट को लूज स्टूल पास करना पड़ता है, पानी जैसा स्टूल भी होता है या फाउल स्मेलिंग लूज स्टूल भी होता है। कुछ बार जिसको म्यूकस डिस्चार्ज बोलते हैं, श्लेष्मल डिस्चार्ज, वो भी स्टूल में होता है। तो यही सब लक्षण होते हैं। उसके साथ वेट कम हो जाना, भूख कम होना, फीवर बार बार आना या दिन रात फीवर रहना, पर्सपिरेशन बहुत बड़े पैमाने पे आ जाना, यही लक्षण colorectal cancer में दिख जाते हैं। अगर ऐसे लक्षण है तो मैं आह्वान करूंगा आप तुरंत Modern Homeopathy से संपर्क करें। लक्षण के बाद हम colorectal cancer का डायग्नोसिस कैसे करते हैं उसके बारे में बात करेंगे। डायग्नोसिस में कोलोनोस्कोपी की जाती है, एनस की तरफ से स्कोप डाला जाता है, वीडियो स्कोप, और उससे गठन है तो दिख जाती है और बायोप्सी की जाती है। Biopsy is a confirmatory test. अगर आशंका है तो CT scan abdomen pelvis, MRI abdomen pelvis, ये टेस्ट किए जाते हैं क्योंकि सोनोग्राफी में वो नहीं दिखता। अगर बीमारी पहले है, ट्रीट की हुई है और फैले ऐसा लगता है तो पेट सीटी स्कैन किया जाता है और उससे शरीर में कहाँ कहाँ बीमारी फैली है उसका पता चलता है। प्रोग्नोसिस के लिए भी पेट सीटी स्कैन की जरूरत पड़ सकती है कि कितनी बीमारी कम हो रही है या बढ़ रही है। ब्लड टेस्ट भी है, उसमें सी ए नाइनटीन पॉइंट नाइन करके एक टेस्ट है, उससे भी प्रोग्नोस्टिक वैल्यू पता चलता है। जनरल टेस्ट में CBC, renal function test, liver function test, urine routine, ये टेस्ट भी किए जाते हैं। डायग्नोसिस के बाद हम treatment के बारे में बात करेंगे। कन्वेंशनल colorectal cancer के treatment के बारे में हम बात करेंगे। उसमें सर्जिकल रिमूवल ऑफ पर्टिकुलर जहां वो cancer है वो पार्ट का रिमूवल किया जाता है, जैसे कि colon का या rectum का, और बाहर बैग बिठाई जाती है, बाद में वो जोड़ा भी जा सकता है। अगर बीमारी बड़े पैमाने पे है तो केमोथेरेपी दी जाती है, कुछ बार रेडिएशन दिया जाता है। ये तीन ऑप्शन प्रमुख से कन्वेंशनल treatment में है। Colorectal cancer में एक महत्वपूर्ण बात आपको बतानी है, जो लोगों को हर्शस्प्रुंग डिसीज या कोलाइटिस की बीमारी रहती है, जिसमें स्टूल बार बार हो जाना, पतले स्टूल हो जाना, पेट में दर्द हो जाना, खाने के बाद पेट में दर्द हो जाना, स्टूल में रक्त पड़ जाना, ऐसी जो कोलाइटिस की बीमारी होती है उनमें colorectal cancer होने की संभावना बहुत बड़ी रहती है। कन्वेंशनल treatment में गोलियां कुछ है उनमें, क्योंकि ये ऑटो इम्यून डिसीज़ है, लेकिन वो बाद में कुछ साल के बाद वो लोगों को colorectal cancer होने की संभावना बहुत बड़ी रहती है। तो कोलाइटिस भी हमने अच्छी तरह ट्रीट किया है। बहुत से कोलाइटिस के लोग भी Modern Homeopathy के treatment से पूरी तरह ठीक हो गई है। जिनको रिपीटेडली कोलाइटिस हुआ था, जिनको बड़े हाथ निकालनी पड़ी थी और फिर छोटे हाथ उधर बड़े हाथ की तरह काम करके सर्जरी करके बिठाई थी उन्होंने, उसमें भी बीमारी आ गई थी, मतलब टेंडेंसी नहीं चली जाती कन्वेंशनल treatment से। ऐसे भी लोग Modern Homeopathy treatment से ठीक हुए हैं। उनके वीडियोस भी Modern Homeopathy के यूट्यूब चैनल में और वेबसाइट में दिए हुए हैं। मैं कुछ केसेस आपको बताना चाहता हूँ, दो केसेस, बहुत से केसेस है। एक केस में उनको rectum cancer हुआ था, उसके बाद उन्होंने रेडिएशन लिया था, रेडिएशन लेने के बाद कुछ महीनों तक बीमारी कम रही और फिर रिकरेंस हो गया। रिकरेंस होने के बाद पेशेंट हमारे पास आ गए, उनकी बीमारी करीबन छः महीने में चली गई, आज तक उनको रिकरेंस नहीं हुआ है। और एक केस मेरे पास आई थी, उनको कोलन रिसेक्शन किया था और केमोथेरेपी ली थी, उसके दो साल के बाद बीमारी liver में बढ़ गई, liver में मेटास्टेसिस हो गया और पेशेंट हमारे पास आ गया। तो उनको भी जब हमने छः महीने के बाद सीटी स्कैन निकाला तो बीमारी चली गई, ऐसा हमें देखा था। पिछले कुछ साल से वो पेशेंट हमारे पास दूसरे पेशेंट रेफर करते हैं, हमसे कब कभार बात करते हैं, इसका मतलब उनको रिकरेंस अभी नहीं हुआ है।